कीजिए अराइव entertainment को और नोटिफिकेशन के लिए घंटी।
हेलो दोस्तों, मैं हूं आपके साथ सारा, आप देख रहे हैं Arrive 24 TV. Arrive 24 TV में आपका स्वागत है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, bollywood इंडस्ट्री में आए दिन कुछ ना कुछ चटपटा होता रहता है। तो इस खबर में क्या है खास आपके लिए, तो सारा आपको लेकर चलती है और रूबरू कराती है इस पूरी खबर से।
अपनी सुरीली आवाज से लोगों के दिलों में उतरने वाले पॉपुलर सिंगर atifaslam का 12 मार्च को 29वां जन्मदिन है। पाकिस्तान के पैदा हुए atifaslam कभी रेस्टोरेंट में गाते थे और आज वो किसी भी परिचय के मोहताज नहीं है। उन्होंने bollywood इंडस्ट्री को कई सुपरहिट गाने दिए हैं। atifaslam के जन्मदिन पर जानते हैं उनकी कुल कितनी नेटवर्थ है। atifaslam को बचपन में संगीत में कोई रुचि नहीं थी, वो क्रिकेट खेलना पसंद करते थे। atifaslam ने अपने दोस्तों को गाते हुए देखा तो उनका गाना गाने का दिल किया और उन्होंने गाना गाना शुरू कर दिया। atifaslam संगीतकार गौहर मुमताज से मिले। इसके बाद atifaslam ने रेस्टोरेंट में गाना गाने से शुरुआत की थी। बाद में दोनों ने मिलकर बैंड बना लिया था। उन्होंने जल नाम से एक एल्बम निकाला था। उनका ये एल्बम कुछ समय में ही पाकिस्तान में लोकप्रिय हो गया। atifaslam को bollywood में पहला ब्रेक साल 2005 में रिलीज हुई डायरेक्टर महेश भट्ट की फिल्म जहर के गाने वो लम्हे से मिला था। atifaslam का ये गाना हिट रहा और उन्हें बेस्ट बैकग्राउंड सिंगर का आईफा अवार्ड मिला था। atifaslam ने bollywood में बेइंतहा, पहली नजर में, तू जाने ना, तेरे संग यारा, जीना जीना सहित कई सुपरहिट गाने शामिल हैं। साल 2011 में atifaslam ने फिल्म बोल से अपना एक्टिंग डेब्यू भी किया। रिपोर्टर्स की माने तो atifaslam की नेटवर्थ 160 करोड़ रुपए है। atifaslam के पास पाकिस्तान में एक लग्जरी घर है। इसके अलावा उसके पास कई लग्जरी कार है। सिंगर एक शो करने का करीब 8 से 10 लाख रुपए का खर्च करते हैं। atifaslam ने साल 2013 में सारा भरवाना से निकाह किया था। atifaslam और सारा भरवाना के एक बच्चा है। सिंगर ने interview में बताया था कि उन दोनों ने शादी से पहले एक दूसरे को 7 साल तक डेट किया था।
लगातार अपडेट रहने के लिए बने रहिए Arrive 24 TV के साथ और हमारे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में फेसबुक, इंस्टा और ट्विटर को भी फॉलो करें। Thank you.